श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि फरवरी के महीने में सोमवती अमावस्या आने वाली है और दोस्तों यह सोमवती अमावस्या बहुत ही विशेष और महत्वपूर्ण होती है। तो दोस्तों 20 फरवरी 2023 को सोमवार के दिन यह अमावस्या पड़ रही है, इसीलिए हम इसे सोमवती अमावस्या कह रहे हैं। और दोस्तों सोमवार के दिन पड़ने वाली अमावस्या को ही हम सोमवती अमावस्या कहते हैं। तो दोस्तों सोमवती अमावस्या के दिन किए जाने वाले सारे विशेष उपाय हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं, जो कि पंडित जी ने अपनी शिव महापुराण कथा में यहाँ पर बताए हैं। तो दोस्तों सबसे पहली बात जो हम आपको सोमवती अमावस्या के दिन की बता रहे हैं वो ये है कि सोमवती अमावस्या के दिन जो भी आप दान पुण्य करते हैं उसका आपको विशेष यहाँ पर फल देखने के लिए मिलता है, ठीक है। और इस दिन जो है पीपल के वृक्ष की परिक्रमा की जाती है, साथ ही में तुलसी की भी परिक्रमा की जाती है, इससे आपको विशेष फल की यहाँ पर प्राप्ति होती है। चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं विशेष उपायों के बारे में। दोस्तों अगर आप लोगों के घर में लड़ाई झगड़ा बहुत होता है, पति पत्नी के बीच का जो संबंध है वो टूटने ही वाला है, कोर्ट कचहरी का चक्कर चल रहा है, अदालत का चक्कर चल रहा है, तो सोमवती अमावस्या के दिन जो कि फरवरी में 20 फरवरी 2023 सोमवार के दिन यह अमावस्या पड़ रही है, इस दिन आप यह उपाय ज़रूर करें। करना क्या है दोस्तों, पीपल के पेड़ के नीचे आपको जाना है इस दिन, ठीक है। प्रातःकाल सुबह सुबह पीपल के वृक्ष के नीचे जाकर पीपल की पूजन करना है, पीपल पर जल चढ़ाना है, कुंकू रोली चंदन से उनकी पूजन करना है, ठीक है। उसके बाद अपने साथ जो है कच्चा सूत लेकर जाना है, मतलब कच्चा धागा जो होता है ना वो लेकर जाना है। कच्चे धागे से आपको सात परिक्रमा करनी है इसकी, ठीक है। पहले पूजन अर्चना कर लेना है, फिर उसके बाद जिसका रिश्ता टूटने वाला है, जिसके बीच में लड़ाई झगड़ा होता हुआ है और जो चाहता है कि भाई उसके बीच का लड़ाई झगड़ा ठीक हो जाए या प्रेम संबंध वापस से बन जाए, तो भाई उसी को कच्चा सूत लेकर जाना है और उसी को ये पूरा उपाय करना है, ठीक है। तो अपने हाथ में कच्चा सूत रखकर पीपल के वृक्ष की सात परिक्रमा कर लो, ठीक है। वैसे दोस्तों 108 कच्चे सूत से अगर पीपल के वृक्ष की सोमवती अमावस्या के दिन परिक्रमा करोगे तो इससे आपके जीवन में आनंद की अनुभूति होगी, साथ ही में भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद भी आपको प्राप्त होगा, ठीक है। परिक्रमा जो है आप दाने से भी कर सकते हैं, चिरौंजी से भी कर सकते हैं, ठीक है। तो कच्चे सूत से सात परिक्रमा करो और हो सके तो 108 परिक्रमा करो, बहुत आपको फलदायी यहाँ पर ये होगा, है ना। तो दोस्तों ये उपाय ज़रूर करके देखो। चलिए दोस्तों अगले उपाय की हम लोग बात करते हैं। दोस्तों अगर आपने किसी को पैसा उधार दिया है और वो आपका पैसा नहीं दे रहा है, जिसकी वजह से आपके घर में बहुत लड़ाई झगड़ा होता है, कलेश होता है, ठीक है। तो किसी को आपने पैसा उधार दिया है, वो वापस नहीं लौटा रहा है, तो सोमवती अमावस्या के दिन यह उपाय कर लो, वो खुद ब खुद आपका पैसा लौटा कर जाएगा, ठीक है। आपको उससे बार बार बोलने की भी अब ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसमें आपको करना क्या है, तो दोस्तों इस उपाय में आपको लेना है काली तिल, जिसके आप लोग लड्डू खाते हो ना वो, ठीक है। तो सोमवती अमावस्या की एक रात्रि पहले आपको क्या करना है कि काली तिल को जो है एक जल के पात्र में जो है गलाकर रख देना है एक रात्रि के लिए, ठीक है। और सुबह सोमवती अमावस्या आ जाएगी तो उसी काली तिल को निकाल कर आपको पीस लेना है। पीसोगे कैसे, मिक्सी में आपको नहीं पीसना है, उस काली तिल को आपको पीसना है किसी भी मतलब पत्थर पर पीस लेना है, ठीक है। मतलब अपने हाथों के परिश्रम से उसे पीसना है, मिक्सर में नहीं पीसना है ना। तो काली तिल को सुबह उठकर जो है पीस लो, जो कि गल गई होगी। पीसने के बाद दोस्तों करना क्या है, इसे कटोरी में रख लो। कटोरी में रखने के बाद इसी कटोरी के अंदर इसी काली तिल, पिसी हुई काली तिल के ऊपर आप लोग डाल दो पीला चंदन और इन दोनों चीज़ों को मिला लो, ठीक है।
मिलाने के बाद दोस्तों एक जल का पात्र लो, उस जल के पात्र में आप जल भर लो और साथ ही में थोड़ा सा कच्चा दूध शुद्ध देसी गाय का डाल लो, है ना। तो इस प्रकार से दूध और जल को जो है मिश्रण ये आप तैयार कर लो। उसके बाद में दोस्तों पाँच बेलपत्री आप अपने साथ रख लो, ठीक है। ये सभी चीज़ें तैयार करके आप पहुँच जाओ शिव जी के मंदिर में प्रातःकाल सुबह सुबह, ठीक है। इस सभी चीज़ों को तैयार करके अब शिव जी के मंदिर जैसे ही पहुँचोगे तो सबसे पहले शिव जी के मंदिर में पहुँच शिव जी की शिवलिंग के ऊपर जो आपने पिसी हुई काली तिल और पीले चंदन का जो है लेपन बनाया है, उस पूरे लेपन को शिव जी की शिवलिंग के ऊपर पूरे में फेर दो, ठीक है। मतलब पूरे में जो है शिवलिंग पर भी फेर दो, जलाधारी पर भी फेर दो। फेरने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है कि शिव जी पर जिस प्रकार से आप त्रिपुंड बनाते हो अपने तीनों उंगलियों से, तो अपने सीधे हाथ की तीनों उंगलियां लेनी है, आपको अपने हाथ में कुछ नहीं लगाना है, बस आपको पहले पूरे में लेपन कर देना है, पूरी शिवलिंग के ऊपर लेपन कर देना है, पूरे जलाधारी के ऊपर लेपन कर देना है। उसके बाद शिवलिंग के ऊपर आपको बस अपने तीनों हाथों की उंगलियों से एक त्रिपुंड बनाना है, क्योंकि आपने लेपन तो पहले से किया होगा, तो आप जब लाइन खींचेंगे तो वो त्रिपुंड अपने आप बन जाएगा, ठीक है। तो उस त्रिपुंड को आपको भगवान शिव जी की शिवलिंग के ऊपर बना देना है। आपको अपने हाथ में कुछ नहीं लगाना है, बस वहाँ पर लाइन खींच देना है, तो वो अपने आप उतनी उतनी जगह आपको अलग ही दिखाई देगी कि हाँ आपने त्रिपुंड बना दिया है, ठीक है। त्रिपुंड बनाने के बाद दोस्तों करना क्या है कि आप जो अपने साथ पांच बेलपत्री लेकर आए हैं ना, इस पांच बेलपत्री को आपको शिव जी की शिवलिंग के ऊपर आपको समर्पित करना है, है ना। और जब आप लोग यह पांच बेलपत्री समर्पित करेंगे तो आपको भगवान शिव जी से अपनी मनोकामना बोलना है कि भगवान शिव इसने हमारा पैसा लिया है और ये पैसा वापस नहीं कर रहा है, तो आप अपनी कृपा कर दीजिए। ऐसी आपको मनोकामना करते हुए पांच बेलपत्री एक साथ जमा कर शिव जी की शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देना है। उसके बाद जो आप कलश लेकर आए जिसमें आपने जल और दूध दोनों मिलाया हुआ है, इस जल के पात्र को आपको करना है शिव जी की शिवलिंग के ऊपर इन्हीं बेलपत्र के ऊपर एक धारा से थोड़ा थोड़ा करके पूरा समर्पित कर देना है, ठीक है। समर्पित करके भगवान शिव जी को प्रणाम करके उनसे विनती करके आशीर्वाद लेकर अपने घर वापस जाना है, ठीक है। कुछ ही दिनों में जो है आपका जिसने भी पैसा लिया होगा, जिसके लिए आपने ये उपाय किया होगा, वो खुद आपका पैसा वापस ला कर देगा, ठीक है। पर उपाय को पूरे मन और पूरे विश्वास से कीजिएगा, है ना। उसके बाद में दोस्तों somvatiamavasya के दिन जिस बच्चा या बच्ची का विवाह नहीं हो रहा हो तो उस व्यक्ति को, उस बच्चा बच्ची को जो है somvatiamavasya के दिन यह काम जरूर कर लेना चाहिए, उसका विवाह हो जाएगा, ठीक है। तो करना क्या है दोस्तों, उन लोगों को, उन बच्चा या बच्ची को जो है पीपल के वृक्ष के नीचे जाकर परिक्रमा करना है। इस दिन क्या करना है, परिक्रमा करना है। सात करो तो सात कर लो, या तो एक सौ आठ परिक्रमा अगर कर लोगे तो कहीं ना कहीं आपका विवाह पक्का हो ही जाएगा। ये उपाय उन लोगों के लिए है, उन बच्चों के लिए, उन बच्चियों के लिए जिनका विवाह नहीं हो पा रहा है, ठीक है। तो somvatiamavasya के दिन पीपल के वृक्ष की परिक्रमा करो, आपका विवाह कहीं ना कहीं पक्का हो ही जाएगा, बहुत अच्छी जगह पर भगवान भोलेनाथ जी के आशीर्वाद से। उसके बाद दोस्तों जो अगला उपाय है वो है आपकी बीमारी का। अगर आपको शुगर है, आपको बीपी है, या किसी भी प्रकार की आपके शरीर में आपको दिक्कत है, बहुत ज़्यादा आपके शरीर में आपको समस्या होती है, या किसी और व्यक्ति को, आपके घर के किसी और सदस्य को भी अगर कोई बीमारी रोग है, तो भैया आप यह उपाय ज़रूर करें somvatiamavasya के दिन। करना क्या है दोस्तों, एक पात्र लेना है आपको, ठीक है। एक पात्र में जल भरकर उस जल के अंदर आपको डालना है पीला चंदन, ठीक है। कौन सा चंदन? पीला चंदन। पीला चंदन डालने के बाद दोस्तों आपको लेनी है काली मिर्ची। थोड़ी सी काली मिर्ची अपने हाथों से पीस लेना है। पीस कर जो है उसी जल पात्र के अंदर डाल लेना है, ठीक है। थोड़ी सी काली मिर्ची, दो से तीन काली मिर्ची पीस कर उसी जल पात्र के अंदर डाल लेना है। उसके बाद लेना है आपको सात बेलपत्री। कितनी बेलपत्री? सात बेलपत्री, ठीक है। सात बेलपत्री लेने के बाद उसी जल के अंदर डाल देना है, है ना। उसके बाद में दोस्तों सात वृक्ष की पत्ती, मतलब कि आपके घर के आसपास जो भी सात पेड़ लगे हुए हैं, कोई से भी, है ना, आम के हों, भी के हों, अमरूद के हों या कोई से भी फूल के भी क्यों ना हो, तो आपको सात पेड़ ढूंढने हैं और सात पेड़ों की एक एक पत्तियां अलग अलग, ठीक है, मतलब सात अलग अलग पेड़ों की एक एक पत्तियां आपको तोड़ लेनी है और वो सब भी इसी जल के अंदर डाल देनी है, ठीक है। तो सात बेलपत्री डाल दी, सात अलग अलग वृक्ष की पत्ती डाल दी आपने। उसके बाद में दोस्तों अब आपको इस जल के कलश को अपने पूरे घर में घुमाना है। जिस व्यक्ति के लिए आप ये उपाय कर रहे हैं, जो व्यक्ति रोग बीमार रहता है, ज़्यादातर अस्पताल में भर्ती रहता हो या उसको जो है कहीं ना कहीं शरीर में दिक्कत है, तो उसके हाथ से या उसके शरीर से जो है इस कलश को स्पर्श करवा कर आपको पहुँच जाना है शिव जी के मंदिर में, ठीक है। अब शिव जी के मंदिर में पहुंचने के बाद सबसे पहला क्या करना है आपको कि शिव जी की शिवलिंग के ऊपर यह पूरा जल आपको समर्पित करना है, ठीक है। मतलब जो आपने अंदर पूरी सामग्री हमने आपको बताई है, ये पूरी सामग्रियाँ आपको जो है शिव जी की शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देनी है। आखिरी में आपको थोड़ा सा जल बचा लेना है अपने जल के लोटे के अंदर, ठीक है। पहले पूरा चीज़ें समर्पित कर दो शिव जी की शिवलिंग के ऊपर, जल पत्ती जो भी हमने आपको उस जलपात्र के अंदर डालने के लिए कही थी वो पूरी शिव जी की शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर दो। बस आखिरी में अपने जल पात्र के अंदर थोड़ा सा जल बचा लीजिएगा, ठीक है। थोड़ा सा जल बचाकर आपको आना है शिव जी की चौखट के पास में। शिव जी की चौखट के पास में आने के बाद शिव जी की चौखट के राइट हैंड साइड आपको क्या करना है कि मतलब सीधे हाथ साइड आपको क्या करना है कि उस जितना भी आपका थोड़ा सा जल बचा हुआ है वह शिव जी की चौखट पर पूरा चढ़ा देना है। चढ़ाने के बाद दोस्तों क्या करना है कि जो जल आपने शिव जी की चौखट पर चढ़ाया है, इसी जल को आपको चम्मच से या किसी भी चीज़ से जो है वापस से अपने जल में, लोटे में या अपनी एक अलग से कटोरी लेकर जाना, उसमें आपको वापस से झेल कर लाना है, ठीक है। इसी जल को जो कि आपने कहाँ पर चढ़ाया है, चौखट पर चढ़ाया है। इस जल को अपने घर लाने के बाद, घर लाने के बाद जो है आपको क्या करना है कि जिस व्यक्ति के लिए आप ये उपाय कर रहे हैं, जो व्यक्ति रोग बीमारी से घिरा हुआ है, उस व्यक्ति के ऊपर आपको इस जल का छिड़काव करना है तीन समय, सुबह, दोपहर और शाम, सोमवती अमावस्या के दिन ही तीन टाइम आपको इस जल से उस व्यक्ति के ऊपर मतलब छिड़काव करना है, ठीक है। और सोमवती अमावस्या के दिन ही शाम के समय आपको क्या करना है, एक घी का दीपक भी ज़रूर लगाना है, ठीक है। अपने घर के मुख्य द्वार पर एक घी का दीपक भी ज़रूर लगाना है। निश्चित ही उस व्यक्ति की जो बीमारी होगी वो ठीक होगी, शुगर होगा, बीपी होगा, जितनी भी प्रकार के शरीर में दिक्कत होंगी वो बहुत जल्द ठीक हो जाएंगी, ठीक है। तो ज़रूर करके देखिए। उसके बाद दोस्तों अगला जो उपाय है वो बच्चों के लिए है। माताएं बहनें बहुत ज़्यादा परेशान रहती हैं कि उनका बच्चा पढ़ता नहीं है, तो भाई सोमवती अमावस्या के दिन यह उपाय ज़रूर करके देखो। तो करना क्या है दोस्तों, जो व्यक्ति बच्चा मतलब पढ़ने में कमज़ोर हो, पेपर नहीं निकाल पा रहा हो, बहुत मन से पढ़ता है पर जब भी उसका पेपर नहीं निकल पा रहा है, तो भाई ये उपाय करके देख लो सोमवती अमावस्या के दिन। करना क्या है आपको, आपको बनाना है दो स्वस्तिक अलग अलग जगहों पर। सोमवती अमावस्या के दिन आपको जो है दोपहर के समय आप 12 बजे से लेकर मतलब शाम तक यह उपाय कर सकते हैं, है ना। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। तो आपको करना क्या है कि दो स्वस्तिक बनाना है। सबसे पहला जो स्वस्तिक बनाओगे वो आप बनाओगे पीपल के वृक्ष के पर जाकर, है ना। पीपल के वृक्ष के पास चले जाओ और वहाँ पर जाकर पीपल के वृक्ष के ऊपर पहला स्वस्तिक बना दो, ठीक है। स्वस्तिक कैसे बनाओगे, कुंकू से बनाओगे, है ना।
तो कुंकू ले जाओ और कुंकू से जो है पीपल के वृक्ष के ऊपर एक स्वस्तिक बना दो। उसी स्वस्तिक के नीचे मतलब जो पीपल का वृक्ष होगा वहीं पर जो ज़मीन पर आपको एक गोल बाती का घी का दीपक जलाना है। कौन सी बाती का? गोल बाती का घी का दीपक जो है स्वस्तिक बनाकर पीपल के वृक्ष के नीचे जला देना है, ठीक है। जलाने के बाद दोस्तों अब जो दूसरा स्वस्तिक होगा वो आपको जाना है शिव जी के मंदिर में बनाने के लिए, ठीक है। तो दूसरा जो स्वस्तिक बनाओगे वो शिव जी के मंदिर में जाकर शिव जी की चौखट पर जाकर बनाओगे, ठीक है। और रोली कुंकू से ही बनाना है ना। तो दूसरा स्वस्तिक आपको शिव जी की चौखट पर जाकर बनाना है। और, और यहाँ पर ये स्वस्तिक बनाने के बाद अब आपको करना क्या है कि जो यहाँ पर आप दीपक जलाओगे वो अलग जलाओगे, ठीक है। वहाँ पर आपने गोल बाती का जलाया था, पर यहाँ पर जो आप दीपक जलाओगे वो लंबी बाती का जलाओगे। मतलब आपको इस दिए में दो लंबी बाती रखनी है, चार तरफ से आपको दीपक जलाना है इसमें, ठीक है। दो लंबी बाती रख लो और उसमें घी डालो, ठीक है। और इस दीपक को जला लो और इस दीपक को जलाकर उसी स्वस्तिक के ऊपर आप लोग रख दो, है ना। रखने के बाद भगवान शिव जी से प्रार्थना कर लो, उनसे विनती कर लो कि आपका बच्चा पढ़ना, पढ़ने लग जाए, है ना। तो निश्चित ही आपके बच्चे का दिमाग तेज़ हो जाएगा और कुछ ही दिनों में आपको इसका फल भी देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों ये वो सारे उपाय थे जो कि सिर्फ सोमवती अमावस्या के दिन करने के ही हैं और जो व्यक्ति इन उपायों को करेगा उसको फल भी निश्चित ही देखने को मिलेगा, ठीक है। क्योंकि सोमवती अमावस्या के दिन बहुत ही कम आता है तो इसलिए इस दिन का महत्व भी बहुत ही ज़्यादा होता है। अब आपके मन में कोई भी प्रश्न हो तो उसे आप हमसे comment करके पूछ सकते हैं और यही जानकारी लिखित रूप में आप हमारी वेबसाइट भोलेनाथ भक्ति डॉट कॉम पर जाकर भी पढ़ सकते हैं। ओम नमः शिवाय, jaybholebaba, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।